आज हम अनाश के दाने, यानि बीजों के साथ अलग लग तरह की activities करेंगे इसके लिए आप बच्चों को पहले दिन ही बता सकते हैं कि कल जब स्कूल आएं तो अपने साथ अनाश के दाने या बीज अपने साथ लेके आएं और उनके साथ बीजों को लेगी बहुती सुन्दर गतिविधी उनके साथ कर सकते हैं जैसे आप बीच में बैठ गए बच्चों को अपने चारों तरफ बिठा लिया और सबसे पहले बड़े दानों के साथ एक गतिविधी करेंगे तो हमने पहले दस राजमा के दाने ले सकते हैं और दस छोले के दाने अब किसी एक बच्चे को हमें ये बोलना है कि इसमें से छोले में से कुछ दाने उठा के आप राजमा में रख दीजे तो मान लीजे उसमें तीन दाने उठाए और तीन दाने उठा के राजमा में रख दीए और इसको मिक्स कर देंगे फिर दूसरे बच्चे की आँखों पर पट्टी भान दीजे और अब उसको बोलिए कि आखे बंद करके और इसमें से तीन ही दाने उठाके और छोले में रख देंगे एक, दो और तीन और अब अशूदी देखेंगे कि छोले में राजमा कितने है और राजमा में छोले के दाने कितने है तो चोले में राजमा एक और दो और राजमा में छोले एक और दो दोनों सवान आए अब ये mixture से वापस इस activity को आगे कर सकते हैं कि अभी वापस इसमें से पहले हमने तीन दाने उठायते इस बार हम आंख बंद करके चार दाने इसमें से उठाते हैं कोई भी चार दाने एक, दो, तीन और चार अब इसको मिक्स कर लेंगे और इसमें से वापस चार दाने उठाएंगे एक, दो, तीन और चार ये चार दाने उठाके इसमें रख लेंगे और अब वापस गिनके देखेंगे कि छोले में राजमा कितने है और राजमे में छोले कितने हैं तो एक, दो और तीन और राजमा में छोले एक, दो और तीन वापस यह समान आये इस प्रोसेस को हम चाहे कितने भी बार करें ये हमेशा दाने समान ही रखते हैं थोड़े बड़े बच्चों के साथ यही एक्टिविटी हम ऐसे कर सकते हैं कि एक कटोरी में हमने छोले ले लिए दूसरी में राजमा जोगी गिनके नहीं रखे हुए हैं और वापस हम क्या करेंगे इस में से जितने भी दाने चाहो चुमाल लीजिए 10 दाने उठाके हम राजमा में रखेंगे हम छोले में रखेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, और दस ठीक है अब गिनके देखेंगे कि छोले में राजमा कितने है और राजमा में छोले या फिर एक मार और कर सकते हैं इस प्रोसेस को कि अभी हमने दस दाने लिए थे अब मैं पांच दाने उठा लूँगी, कोई भी पांच दाने इसमें से एक, दो, तीन, चार, पांच और मैंने राजमा की कटोरी में रख गए अब इसको मिक्स करके इसमें से वापिस पांच दाने एक, दो, तीन, चार, पांच छे, साथ, आठ, नो, और दस, और एक ग्यारा, ग्यारा राजमा थे छोले में, अब राजमा में छोले, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, और ग्यारा, अब एक भी छोला नहीं है, तो अभी भी ये दोनों में ग्यारा ही निकले, और आप इस वीडियो में भी देख रहे होंगी, कि बच्चों को ये गतिविदी करने में बहुत मज़े आ रहा है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, और अगर आप इसी एक्ट तो मज़ेदार बात ये है, कि ये जो प्रक्रिया हम कर रहे है, ये जो एक्टिविटी है, ये इस बात पर निर्भर नहीं कर रही कि हमने स्टार्टिंग में कितने दाने लिए, और नहीं इस बात पर निर्भर कर रही है, कि हम कितने दाने उठाके इस कटोरी से इसमें रख चोटे बच्चों के साथ जितनी गतिविदी हातों से कर पाए उतना अच्छा है अगर इसके साथ उनको गिंती आ जाए तो सोने पर सुभागा और जब बच्चे बड़ी into सवे जाए तब उनके साथ हम यह चर्चा कर सकते हैं के अक्विटी काम कैसे कर रही हैं यह दोनू दाने राजवा में छोले और छोले में राजवा दोनू समानी के ओ आ रहा है हर बार तो यह चर्चा हैं हम उनके साथ कर सकते हैं और यह activity को नीम्बू पानी और चाय के साथ भी कर सकते हैं और फिर हम ratio, proportion और concentration के चरचा कर सकते हैं अगली गतिविदी के लिए हमें सीर्स के साथ साथ कोई गोल चीज भी चाहिए होगी जैसे चूड़ी, यह glass भी आप ले सकते हैं या फिर टेप रोल तो इससे हम चूड़ी का यूज़ करके हम एक circle यहाँ पर बना लेंगे और ऐसा ही एक ओर circle इसके पास में अब इन दोनों circles की जो यह परीदी है, boundary है उस पे हम कुछ seeds को रखेंगे तो इस पे मैं अरहर के दाने रख रही हूँ, इसकी boundary पे और इस पे मैं रखूंगी तर्बूश के दाने तो पहले मैं अरहर के दाने रख लेती हूँ तो इस circle पे जो अरहर के दाने आएं वो आए हैं एक, दो, तीन, चुछा 38 और इस पे जो तर्बूश के बीज आये हैं इस circle पे वो भी गिल लेते हैं कितने हैं यहां से गिलते हैं एक, तो, तीन, चुछा 20 तो तर्बूश के दाने almost इससे आधे आये हैं अरहर के दानों से almost आधे आये हैं और यह आये हैं 20 और यह आये हैं 38 अगर हम इन दानों को boundary की बजाए इस circle के अंदर भढ़ दें पूरे दानों को, एक दूसरे के उपर overlap नहीं करने चाहिए पूरे दानों को हमने, अगर circle के अंदर भढ़ दें और ऐसे ही अरहर की दाने भी circle के अंदर भढ़ दें तो अरहर की दाल के दाने तर्बूस से 4 गुना जादा आएंगे और जब बच्चे आगे की कप्षा में जाएं तो इसी चीज को प्रूव कर सकते हैं और यह बता सकते हैं कि यह क्यों हुआ और इसी activity को हम triangles पे भी कर सकते हैं, square बना के भी कर सकते हैं तो अगर हम इन दानों को boundary या circle के अंदर भरने की बजाए अगर इसके उपर, circle के उपर या triangle के उपर उसका पहाड बनाएं यानि 2D की बजाए 3D उसको बना दे तो आठ गुना दाने जादा लगेंगे और दानों के साथ करना थोड़ा मुश्किल होगा, तो इसके लिए बड़ी चीज का इस्तेमाल कर सकते हैं जिसे बेर या मोसंबी का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो पहाड बनाने के लिए आखरी गतिविदी हम मुंपली के दानों के साथ करेंगे तो किसी भी चीज को आधे में डिवाइड करना असान होता है लेकिन अगर उसी चीज को अगर तीन भागों में बाटना हो तो थोड़ा मुश्किल होता है तो आज हम इस मुंफली के धेर को आधे में डिवाइड करते करते तिन भागों में बाढ़ देंगे तो चलेख करके देखते हैं तो यह मुदफली का डिएर है और यह मुदफली के दाने पहले मैंने गिंके रखेते यह टोटल दो सो अड़ीस दाने है यह आजे सांझे निकाल देते हैं भार तो roughly इसको तीन भागों में डिवाइड कर लेते हैं पहले एक बाग, दो भाग, और ये तीसरा भाग तो अभी देखने पर लग रहा है कि इस भाग में थोड़े कम दाने हैं तो हम क्या करेंगे ये छोटे वाले भाग को इस एक बड़े भाग में मिला देंगे और वापस से इसको आधे में डिवाइड करने की कौशिश करेंगे और इस भाग को इसमें मिला देंगे अब ये बड़े भाग जो बना है, ये छोटा भाग है और ये बड़ा भाग इसको वापस से आधे में डिवाइड करने की कौशिश करेंगे यह आधे में निवाइड किया, एक बार और कर लेते हैं इस प्रोसस को, इसमें मिला दिया, यह बड़ा भाग बन गया, अब इस बड़े भाग को वापस से आधे में निवाइड करने कुशिश करने हैं, चलिए, एक बार और कर लेते है, इस्को इसमें मिला दिया और इसको वापस से आधे में डिवाइड करकर दिया, चलिए को इस बार को, इनको गिनके देख लेते का यह दाने कितने हैं, तो एक, दो, 81 दाने आये और अगर आप 238 को का तीसरा हिस्सा अगर करेंगे 238 को 3 से डिवाइड करेंगे तो वो आता है 79 और हमारा आया है 80 और सबसे आखिर में बच्चे जो 15-20 रहे के दाने लेके आये हैं उन दानों को भिगो दें और जब बच्चे अगले दिन स्कूल आये तो अपने अपने दानों को बच्चे उगा दे और देखें कि कौन सा दाना सबसे पहले उगा और कौन सा दाना सबसे लास्ट में और कौन सा दाना नहीं होगा मर गया जैसे साबूत मूं या साबूत अरहर तो उख जाता है लेकिन मूं की दाल या अरहर की दाल नहीं उख पाती क्यों इसके बारे में भी बाद में चर्चा कर सकते हैं